आप सभी काता मास्टर सहाइब पे और आज हम लोग जो सिलेबस देखने जा रहे हैं वो देखने जा रहे हैं स्टेट बोर्ड और टेकनिकल एजुकेशन बिहार यानि एस बी टीए बिहार जो हमारा डिपलोमा इंजिनियरिंग है उसका सिविल प्रांच का सिख सेमेस्टर का कितने सेमेस्टर का सिख सेमेस्टर का हम लोग देखने जा रहे हैं सलेबस ठीक है तो यह बिहार में जो हमारा डिपलोमा इंजिनियरिंग होता है सिविल फायंज का उसका सिख सेमेस्टर में कौन-कौन से पेपर पढ़ने हैं कौन-कौन से टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं उन सारे चीजों को आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे तो सबसे पहले कि जो मैं सिर्फ इसमें जो समस्टर मांक से वह सब आप समझ जाएंगे इसको पाउस करके आप आराम से देख सकते हैं लेकिन जो हमारा कौन-कौन सा पेपर है उसमें क्या-क्या चीज पढ़नी है यह चीज हमें देखना बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसके लिए सबसे पहले यह जो यह मेरे पास जो स्लेवर्स आप देख रहे हैं इसमें हमारा सबसे पहला सब्जेक्ट जो दिया हुए वो है हमारा मैनेजमेंट का ठीक है जो कि कॉमन होगा और दूसरा हमारा कॉंट्रैक्ट एंड अगाउंट का तीसरा इंवारमेंटल इंजीनियरिंग है और फॉर्थ हमारा डिजाइन अफे स्टक्चेर है और एलेक्टिव आपको भी ले सकते हैं इंट समिस्टेर 17 मार्क्स का होगा जो आप इक्स्टरनल में देते हैं बाहर जाके वो आपका है दूसरी चीज है कि उसके बाद आपका यह समिस्टार का होने के बाद आपके पास यह सेश्टर आने के बाद क्या है कि एलेक्टिव पेपर जो सिविल इंजिनियरिंग का है वो आपका अगर आप यहां पर लेते हैं तो इसमें चार एलेक्टिव पेपर है पहला एडवांस कंस्ट्रक्शन एंड टेक्निक एक्यूपमेंट्स है दूसरा मिंटेने अगर जाते हैं तो माइक्रो इमिंटिनेंस है और आपका वाटर्शेट इंगेजमन्ट है तो सारा आपके क्या है कि एक पेपरिए और आपको पांच है यानि 500 माक्स के इसमें एक्साम बाता हुआ है बास माक्स इसından होगा यह सारा कुछ आपको यह सारा सामन में आपको दिख रहा है, इससे आप उसको देख सकते हैं, दूसरी चीज प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल में दो ही पेपर का प्रैक्टिकल आपको होगा, six semester में आपका environmental engineering lab और elective जो आप लेंगे उसका lab होगा, ठीक है, तो यह आपका यह चीज और lab के लिए क्या है, lab के लिए वो सारा आपको यह नीचे दिया हुआ, elective जो आपका civil branch के वो उपर बेंदिसकस कर चुके हैं, ठीक है, और term work आपको यहां पे दिया हुआ है, किसका किया scheme, external marks, कितना examiner देगा, वो सारा चीज है, यह आप PDF के थूरू भी download SBTE के website से, आप कर सकते है ठीक है, अब आते हैं, सबसे पहला हमारा था management का, तो management जो हमारा common है, ठीक है, उसमें हमें क्या-क्या theory में पढ़ना है, overview पढ़ना है बिजनेस के बारे में, कितने हैं टाइप के बिजनेस होते हैं, और बिजनेस में भी services क्या है, manufacturing क्या है, trade क्या होता है, ठीक है, इन सब च industrial sectors का introduction पढ़ना है, जिसमें हमें engineering industry पढ़ना है, process industry पढ़ना है, textile industry पढ़ना है, chemical industry पढ़ना है, agro industry पढ़ना है, और तीसरा जो topic होगा, overview of business में हमारा ग्लोबलाइजेशन के बारे में, उसमें भी उसका introduction जानना है, advantage इंडिया के respect में क्या होगा, यानि हमारा भारत के respect में क्या हो जानना है, IPR के बारे में जानना है, यानि intellectual property rights के बारे में, यह हमारा unit 1 है किसका, यह unit 1 है हमारा management का, ठीक है, चलिए उसके बाद unit 2 में हमें management process के बारे में जानना है, कि unit 2 हमारा unit 2 है, unit 2 में हमें जानना है management process के बारे में, कि management क्या होता है, उसमें उसमें पढ़ना ह होता है मेस्ट कोमें औरत्यार करने श Kol यह तो आ है इक पिर यूनिट 3 में हम पढ़ेंगे। तो यूरिट 3 में हम पढ़ेंगे Organizational Management के बारे में Organizational Management में पढ़ना और्गनेशन का definition क्या होता है क्या-का स्टेप्स होते है organization में type कितने तरह का organization का line क्या होता line staff functional project यह साई चीज़ा पढ़नी है उसका departmentation पढ़ना है centralized decentralized decentralized department क्या होता है authority and responsibility क्या होता है Spawn of Control क्या होता है यह Unit 3 में है ठीक है Forms of Ownership के बारे हो जानना है कि Propertorship क्या होता है Partnership क्या होता है Joint Desktop क्या होता है Cooperative Society क्या होती है Government Sector क्या होता है तो यह 3 Unit है हमारा Management वाला ठीक है तो 3 Unit के बाद फिर 4th Unit में हम जानना है 4th Unit में हमें जानना है कि इसका introduction क्या है definition क्या functions क्या है staffing के बारे में जाना है introduction जो होगा HR planning का उसके बारे में जाना है recruitment procedure क्या होता है प्रस ऐसके personal training development के बारे में पढ़ना इसमें type training कितने तरह कि होते हैं introduction उसका पढ़ना है skill enhancement कैसे किया जाता है यह आपका human resource management हमें जाना है एकोल् não है कि और इसको हमें जाना है उसके और सेटी मैंजमेंट के बारे में जाना है जिसमें आने वह पुर्फायों करहता है कि यह साहिशब सब्सक्राइब Unit 5 में पढ़ना Financial Management के बारे में तो Financial Management में Topics आप देख सकते हैं Financial Management में Objective Functions है Capital Generation Management है उसके Type of Capitals है Source of Raising Capitals है Budget Account है Type of Budget Account कितने तरीके को होते है Production of Budget Account है उसके बाद Labor Budget है Introduction है Profit Loss Account का Introduction है आपका Excise Tax क्या होता Service Tax क्या होता Income Tax क्या होता Custom Duty क्या होती है यह सारी चीज़ आपको Unit 5 में पढ़नी है Unit 6 में आपको पढ़ना है Material Management के बारे में किसके बारे में Material Management के बारे में कि आपका Inventory Management के आपको Coin numerical आपको नहीं पढ़ना है इसका Meaning क्या होता है इसका Objective क्या है क्या Purpose हमें यह पढ़ने का ABC Analysis पढ़ना है Economic Order Quantity पढ़ना है Introduction और Graphical Representation भी पढ़ना है Purchase Procedure पढ़ना है Object क्या है Purchasing का Function क्या Purchase Department का Step क्या होता Purchasing का यह सारी चीज़े हैं Material Management में पढ़ना है ठीक है CPM Part Technique के बारे में जाना है ठीक है बहुत अच्छा Topic है अगर आप Diploma कर दी करने जाते हैं तो यह CPM Part वाला यहां जो आपको Introduction होगा वह आपको काम आएगा Concept जोई Breakeven इसका क्या है Quality Management के वारे पढ़ना है Quality क्या होता है उसका क्या Concept है साथ यूणिट परने हैं किसमें मैनेजमेंड में हमने कितने व साथ ऑने ठीक है भिक उसके लिए कुछ रिफेर्स्ट जो SBTA उन्होंने खुद दे कर जासे आप इंडूस्टियर इंडूस्टियर मेनेजमेंट की ले सकते बुखाक। अर प्रोसस मेनेडूस्टियर मेनेजमेंट ले सकते बॉख्रीन की बांगा एंड सर्मा एक बहुत famous book है ठीक है तो आप देख सकते हैं आपके institution में कौन से book चल रही है उसके हिसाफ़ आप इसको follow कर सकते हैं तो हमें 5 paper परने है semester 6 में जिसमें पैरा paper का detailing हो चुका है दूसरा paper हम चलते हैं दूसरे paper की तरफ हमारा है नौसरा paper हमारा contracts and accounts ठीक है contracts और account के बारे में पढ़ना है ठीक है तो contracts and account में भी हमें जो units परने हैं में सुरू करते हैं जो topic हैं हमारा पहला unit में परना है पहला unit में हमें परना है procedure of execution of work by PWD PWD फ्रू जो execution of work का वह हमें जानना जिसमें topic से अंदर में और ग्रेंजिशन और प्रस्टन के बारे में प्रसिजर क्या है वर्ट को इनिशियेट करने का उसका बजट प्रवीजन क्या है यह सारी चीज़़ पढ़नी है मैथट क्या यूज करते हैं हम लोग पी डावली में जो काम निकालने के लिए कॉंट्रेक्ट मेथट के तुरू या डिपार्टमेंटल मेथट के तुरू ठीक है रेट लिस्ट मेथट क्या होता है यह सारी चीज़़े हमें पढ़नी किसमें आपका कॉंट्रेक्ट वाले इस परसेंटेज रेट स्ट्रेक्ट है फोस प्लस प्रसेंटेज है और यॉनिट के वाले जानना है तेंडर की जरूत क्यों परती है और यह जो लोगल और गलोबल टेंडर होता है वह क्या चीज होता है ठीक है meaning terms के बारे में जानना है कि earnest money क्या होता है security deposit क्या होती है right to reject one और all tender का क्या मतलब होता है ठीक है ये टेंडर में इन सब चीज़ों को परना है ठीक है और भी सारी चीज़ देख सकते हैं tender document के बारे में list schedule A, schedule B, schedule C क्या होता है टर्म के जो रियेटर होते हैं tender document से जैसे की contract conditions हो गया time limit हो गया time extension हो गया penalty हो गया defective material and workmanship हो गया यह सब चीज़े और भी चीज़े हैं जैसे की liquidated and unlimited damages क्या होगा यह सारी चीज़े हमें tender or tender document हो पढ़ने यह unit 3 में ठीक है इसका document भड़ा कैसे जाता है किसी contractor के थुरू जो आप सुनते होंगे कि tender निकला है ठेकदार ने ठेका लिया है तो कैसे किया जाता है उसमें क्या क्या point हमें observe करना होता उसके थुरू ठीक है और जो procedure होता है उसको feel करने का tender document का वो क्या होता है प्राइब कैसे होती टेंडर को कैसे किसी contractor को या ठेकदार को मिलता है ठीक है अनबैलेस्टेंडर क्या होता है रिंग फार्मेशन क्या थी यह सारे चीजें यूणिट 3 में हमें पढ़ना है ठीक है फॉर्थ है हमारा account in PWD फॉर्थ में हमें क्या पढ़ना है और उसके यूजेजश मेजरमेंं जानना है नोमिनल मस्टर रोल क्या होता है ठीक है ऑष्टाइब क्रेश्ण क्या होता है वह एकाशल क्या होता है थे फॉर्ट प्रार में यह सब चीजे हमें सब्में परना है यूदपडार कि कैसे होता है जो ठेकदार होता है जो ठेकदार होता है इसके थेके लिया लखथा से उसको कैसे पेमन्ट दिया जाता है वो सारी छीजस में परना है फाइनल पयमेंट क्या होता है nostro yeah try झाला कि कार लिुलाजलोर के चाहरे इसमें पर्णा किसी एडम का क्या होता है किशा है चीज्स करते हैं किसी यह म्याख neutrality का संथ आ स्पैसिपिएश्ट जिटेलर्ण यह क्या है लिगल अस्पेक्स क्या होते हैं वो सारे चीजह है Unit 7 में क्या है Unit 7 मैं capita कि वैलुएशन उसके ज Cypher匡 कोण क्यों पढ़ती है उसके यह dot में वैलू कि में के वैलू के ताइब किटने होते हैं डिपरेशन क्या होता है और फैक्टर जोगे लेशन को एफेट करता है इसके बारे में यह सारे चीजे पर सकते आना है तो यह साथ यूनिट हमें परना है कितना यूनिट साथ यूनिट हमें पढ़ना है इस वाले मतलब पेपर में हमें जो हमारा सेकेंड पेपर है ठीक है इसके लिए भी बुक्स रेफरेंस दिया हुआ है एस्टिमेटिंग और कोस्टिंग सिविल इंदत्ता का बहुत अच्छी बुक है आप ले सकते हैं इस्टिमेटिंग कोस्टिंग स्पेसिफिकेशन वैलेशन सिविल इंदत्त का भी आता है तो आपका किसी साब से वह चलना उसके आपका बुक ले सकते हैं इसे फेमस बुक की बात का है तो बी अंदत और एसी रंग वाला बहुत फेमस बुक है तो आप उसको भी देख सकते हैं तो यह आपका सेकेंड पेपर हो गया अब चलते थर्ड पेपर के तरफ थर्ड पेपर हमारा इंवारोमेंटल इंजिनियरिंग क्या है इंवारोमेंट इंजिनियरिंग बहुत इंपड़न पेपर है यह पर आपको भी टेक से लेके अव्क तक लेकर जायागा आगे की तरफ ठीक है तो इंवारोमेंटल इंजिनियरिंग में हमें जो है क्या-kया unit परना उसके अंदर क्या-kया परना है तुक है सबसे पहले यूनिया हमें पार इसको control कैसे करते हैं इसके लिए लौ जो गवर्मेंट ने बना रहा है वह क्या यह हमारा unit 1 में हमें पर ना है दूसरा unit है हमारा public water supply public को वाटर सप्लाई मिलती है उसका quantity water कैसे हम लोग देखते हैं इसे demand जो वाटर का होता है परकास्टिंग जो हती पॉपॉलेशन की भविश्वानी जी इसको बोलते हैं कि अभी यहां पर इस एरिया में इतना पॉपॉलेशन है तो आगे चलके कितना पॉपॉलेशन होगा यह सारी चीज़ों को हम लोग इसमें देखते हैं और भी टॉपिक्स है लेकिन हम लोग इसक इसमें जो इनलीसिस होती है वाटर की वह देखते हैं क्या जो होता है फीजिकल केमिकल बायोजिकल टेस्टिंग जो होती वाटर की टोटल सॉलिड हाडनेस यह सारी चीज़ों पीएच टेस्टिंग यह सब इसमें पढ़ेंगे नेक्स्ट है हमारा प्यूरिफिकेशन और व प्यूरिफिकेशन करते हैं तो उसमें उसका क्यों करते हैं मैथट क्या होता है ठीक है कैसे करते हैं बहुत सारे टॉपिक्स हैं वह सारी चीज़े हम लोग इस यूनिट में इसके अंदर पढ़ेंगे ठीक है उसके बाद हमारा क्या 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 क्यों करते हैं कॉन्वें 3 में हम पढ़ेंगे domestic sewage जो घड़ेलू कचड़ा होता है ठीक है उसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे कि यह इसका introduction का importance क्या necessity क्या होता है sanitation का necessity क्या होता है recycling कैसे करते reuse कैसे करते domestic waste को उसका building sanitation है उसका definition है terms जो से related है उसको पढ़ेंगे rainwater pipe जो है soil pipe क्या होता है इन सब चीज़ों का हम लोग unit 3 में पढ़ेंगे उसका system जो है sewerage का system भी पढ़ना है इसी unit के अंदर ठीक है systems of sewerage types of sewers क्या है system क्या sewerage का design कैसे करते sewer को self-cleansing velocity क्या होती है ठीक है और उसके सीवर का manhole क्या होता है drop manhole क्या होता है ठीक है यह सारी चीज़ा हम लोग इसके अंदर पढ़ेंगे उसके बात analysis हम लोग करते sewage का की characteristics जो होता sewage का BOD COD और जो significance होते यह सब हम लोग इसके बारे पढ़ेंगे और महरास्त्रा जो pollution control board का जो नॉम है सब्सक्राइब और इसका जो लास्ट टॉपिक है थार्ड यूनिट का treatment of sewage इसको कैसे ट्रीट करते हैं वो सारी चीज़ें इसके अंदर आप पढ़ेंगे कैसे screening करेंगे कैसे सेग्ड ब्रीऊ deposit मिन चाएब होता है सेडिमेंटेशिंट क्या होता है ठीक है teraz being filters कहा थे एक्टिवेटेस्स प्रोस्सस क्या थे सब इसके अंदर देखिंगे आवह यूनीट 4 में आता Manufact only industrial waste के बारे में एंम इड्स्टियल कि बारे में industrial waste water characteristic जो होता भो इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर क्या होता है जैसे कि से अब का सुग डेरी टेक्सटाईल पेपर और पर ऑ स्थ्ट्रीं से क्या क्या स्अ पढ़ेंगे उनिट फाइब इन्वार्मेंटल पॉलूशन के बारे में पढ़ना जैसे कि एर पॉलूशन जो हमें गारी के तुरू मिलता है उसके पॉलूशन है उसके सोर्स क्या होते हैं उसको कंट्रोल कैसे करेंगे यह सारी जिए ग्लोबल वार्मिंग जो एसे ड्रेन आ होते हैं इन सब चीजों के बारे महां हाग्यार्डन वेस्ट क्या होता है उसके थाइफ कितने तरह का नहीं कैसे हो तो सब साथिज सिक्समें बढ़ेंगए विशन में उन्यूनिट seven ao kes environment is in expectation कि बढ़ेंगे कि इसकी जरूरत के अपरति इसका क्या इंपोर्टेंस है और रूरल सेनिटेशन जो होता है उसमें टाइप आफ प्रिवी है इसको देखेंगे और लास्ट टॉपिक जो हमारा होगा इनवारोमेंटलों का वो है हमारा प्लंबिंग का यूनिट एट में सेट्री प्लंबिंग ले आउट इन सब चीजों को हम लोग इसमें पढ़ेंगे तो यह टोटल आठ यूनिट में हमें इंवारोमेंटल इंजिनियरिंग को परना है इसके लिए कुछ बुक दी गई है ठीक है जिसमें पहला बुक आपका दिया है इन्वारोमेंटलों बॉल्टू संतोश कुमार जिसको इसके गर के नाम सेंदर बहुत अच्छी बुक है जातर लोग यह यूज करते हैं उसके बाद आपका कामला ए और कांतराओ का है यह बुक भी अच्छी है वाटर सप्ला इंजिनियरिंग है और पलंबिंग डिजाइन के बारे मेंगर स्पेशली आपको परना है तो यह बुख लिए वरना उतना थोड़ा वहत आपको इसमें मिल जागा यह जो इसके करक की बुक है एर पॉलुशन का है ग्राउंड वाटर के लिए लग है इंडेस्ट्रिल वाटर के लिए लग है इंवर्मेंटर इंजिन के राहल सीना की बुक है लेकिन आपको यह सारी ची झाल के लेक्शान के बारे में होना है जिसे उडार है आपका working stress method क्या होता है और मिल स्कूलर करा है कि arrange them house को को लिखें तो एजब्शन लिख रहे हैं पॉइंट बिलते हैं साथ मांक्स का पांच मांक्स का कोश्चन आता है ठीक है एकुवेलेंट बेंडिंग इस्ट्रेस डिस्ट्रिबूशन डाइग्राम आपको कॉंसेफ्ट प्री इस्ट्रेस एडवांटे डिसेवांट प्री क्या होता है इसके टाइप क्या होते हैं पार्शल सेफ्टी फ्रक्टर क्या होता है मैटरियर स्ट्रेंथ क्या होता है क्रेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ क्या होता है यह सारी चीज़ा में इसमें पढ़ेंगे आयसे स्पेसिफिकेशन रिगार्डिंग स्पेसिंग ऑफ रेंफ सब्सक्राइब करेंगे वह हम इस यूनिट के अंदर पढ़ेंगे सारे टॉपिक सब टॉपिक इसके अंदर दिये हुए यूनिट फॉर में हम एनलेसिस ऑफ डबली रेन्फोर्स सेक्षन परना है वह भी लसम मैंथर से इसके इसके अंदर दिये हुए तो टोटल चार यह हो पाच्वा में हमें शीर बॉन्ड और डेवलोप्मेंट लेंथ यह सब लसम मैथर से परना है इसमें भी तीन टॉपिक अंदर में आते हैं यूनिट फाइब के अंदर नेक्स्ट यूनिट शिक्स में हमें एनलेसिस जो टी बीम का देखना है ठीक है टीम का अनलेसिस देखन में लसम मेथर से यूनिट टीक है और यूनिट एट जो हमारा वह हमारा डिजाइन और एक्सियल लोड कॉलम एन्ट के बारे में की कोलूम और फुटिंग का हम लोग डिजाइन कैसे करते लसम में चाहिज़ां परना है उसके बार में सारी चीज़ां अंदर वें टॉपिक म निसमें तो यह आपके चार पेपर हो गया है वह हमारा पांचमा पेपर था एलेक्टिव पेपर टीकर जिसमें से आप कोई साथ भी एक पेपर लेना है तो इसमें पहला था आपका एडवांस कंक्रीट टेकनिक इक्विप्मेंट का ठीक है तो उसका यह आप में यह शॉट में आपको बताता चलता हूँ चुकि आज जो आप लेंगे उसके हिसाब चाप पाउस करें उसके सिलिबस को देख लेना ठीक है इसमें पहला युनिट में एडवांस कंस्ट्रक्शन मेटेरियल के बारे में परना है ठीक है तो प्रीकिए कंक्रीट और और वाटर कंक्रीटिंग बारे में जैसे की फमकार्प रिक हैं कंस्ट्रक्शन मुंटैज बिल्धिंग का चाहिए यहां और के वादा नहीं बिदेरां के संट इकहिता है तो फॉर्थ युनिट में पर्ना है वोस्टिंग ये से हैं अर्थमोवीं मेशिनरी जैसे वाद देखते हैं फिल पॉम्पैटिव एक्यूपमेंट रॉलर वाद उसके वाद में परना है एक्यूपमेंट्स। आपको दिये हुए है यह स्क्रीन पर पाउस करके एक बार इसको पढ़ सकते हैं ठीक है तो यह आपका रिफरेंस बुक भी दिया हुआ और यह भी दिया हुआ है अलेक्टिव वन था यह अलेक्टिव दूसरा जो आप ले सकते हुआ है मिंटेनेस और रिहाविलेशन ऑफ करते हैं इसका पढना है फोर्थ में आपका मैंसलेंडी ओल परना तिर्फ मैं रिपियर जो होता है foundation का वह कैसे करते हैं ठीक हैं सिक्समें वाटर प्रुफिंग कैसे होता है ठीक है वह आपको परना और से मेंस का बएक्पाइżenia की वाइस हो Espanya फिरूपै optimal प्रुख के बारे में जानना है तो यह आपको उसके लिए रिफ्रेंस बुक्स यहां पर दी हुई है आप इसको पाउस करके पढ़ सकते हैं कि कौन कौन सी पुक हम ले सकते हैं तीसरा जो आप एलेक्टिव पेपर ले सकते हैं वह आर्किट्रेक्ट्र प्रैक्टिस और इंटियर डिज को ठीक है तो उसमें आपको पहले युनिट में आपको आर्किट्रेक्ट्र डिजाइन के बारे में परना है कि आर्किट्रेक्ट्र डिजाइन के बारे में उसका प्रिंस्पल क्या है बिल्डिंग का बाइलोग क्या उसका अप्लिकेशन क्या है दूसरा बिल्डिंग का एस् स्कैपिक के बारे में पढ़ सकते हैं हमें चारी युनिट हमें पढ़ना section A में section B एंटेरीड डिजाइन सबसे पहले चीज हमें जानना है यह एलिमेंट और फ्रिंसपन का क्या क्या होता है ठीक है उसके बारे में कीसा होता है टेक्स्चिर स्बेसिंग इन सब के बारे में यूइन यूट 생각ना іंत्व परमेट्रिक डाटा के बारे में जैसे की से प्रेकश्च के बारे में लोन मंपरना एंटेश्र माधी और फॉर्थ में यूनित में परना इंटेडयर ओफ से जनिल brother च बारे में के बारे में लोफ c subject Allah की चिनियर ऌफ उसली में हैं आपका ओ्र स्नाल इस्त्री बीलिडिंग के बारे में कि ऌन्हें यूनिट में परना है तो यह तीसरा आपका एलेक्टिव पेपर था उसके रिफ्रेंस बुक यहां पर दी हुई है आप इस में से बुक्स ले सकते हैं ठीक है उसके आइस इंटरनेशनल कोड से भी आपको परने वह आपको यहां पर दियो कुछ सौफ़वेर यूज़ करने होंगे जैसे कि आपका सौफ़वेर से इसको जानना चाहिए तीसरा था और चौथा हमारा एलेक्टिव पेपर चौथा आप ले सकते हैं मतलब यह सब कोई एक लेना आपको यह सारे आप्शन्स आपको दियो एलेक्टिव लेने के लिए ठीक है इसमें आपको जो है यह पढ़ना है और्थ चाहिए इसको जानना है क्या होता है कि उभलते हैं क्यों आता है हमारा ठीक है उसका सेस्मिक जोनिंग क्या होता यह वाख्ड ये सारी चीज़ आ में इसको पढ़ना है तोसरा आपका वाक्सींगल डिग्न शिस्टम के बारेमिACH में गाना है योनिश taken a अड़िडेक्भी — यह सारी चीज़े आपको यह टॉपिक देख रहा होगा स्क्रीन पर देख सकते हैं पाउस करके तो यह आपको दूसरा यूनिट हो गया दूसरा यहां तक है आपका दूसरे यूनिट में आपको 15 टापिक्स परणा है एकक्वरेंट विस्कस डैम्पिंग के बारे में परणा है पूरा और यूनिट फाइब में जानना है अहसेसमिक डिजाइन ऑf स्कुचर के बारे में यह पांच आपको यूनिट हमें परणा है इस अलक्टी इसके लिए बुक्स यहां पर दिया हुआ है और को एक डेसिस्टन डिजाइस का जैकरिष्णा का है डैनिमिक ओफ इस्ट्रक्ट्ट्र मारियो पैस का है एक चोपरा का है तो यह सारी चीज़े आप बुक्स ले सकते हैं यह आपका चार मतलब पांच हो गया है पांच एलेक्टिव पर उधर हो गया है अभी मैं फिर से पीछे बताऊंगा कि क्या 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 आपको परना है स्टेमेस्टर 6 में अब देखिए अगर आप रूरल से कर रहे हैं तो माइक्रो इरिगेशन में आप ले सकते हैं उसका भी यहां पे प पूरे दिये हुए यहां पे ठीक है यह पूरा आप इसको पढ़ सकते हैं अराम से वीडियो पूस करके थाट यूनित है आपका मैथर्ड आफ माइक्रो और इरिगेशन उसके बारे में कि कौनकों से मैथर्ड होते हैं माइक्रो इरिगेशन के फॉर्थ यूनित है इस कहीं के है उसकी बुक्स आपको दिवो इंना खैय कर इस निई कez- hepat average इंक्रो इंक्र्ण के लिए अलग से ले सकते हैं टिक है यो उसका इन्टिक्शन पारना है यह आप देख सकते हैं कि क्या क्या टॉपिक पड़ना दूसरा में काउज और डिटेक्शन डेमेज का पड़ना वही चीज है जो इससे पहले हैं देख चुके हैं यह उपर में अपको आपको देखने को मिला है ठीक है उसके बाद आपका जो तीसरा है वाटर्शेट मैंजमेंट यह रूर्ल के बारे में हैं वाटर्शेट मैंनेजमेंट में आपका पेला उनिट में इंट्र gobierno नएक्शन परणे है कि वाटर्शेट होता नो चीजएवाटर्शेट मैंसरे दूषरे ůूनिट में आपको पढ़ना है सॉलिट वाटर कंजरवेशन के बारे में स्वाइल इरियूजन प्राब्लम्स चै क्लासिपीकेशिए उन्हिटाशी के बारें चे क्लासिटिगेशं की सहाँ सैपने हbased Для उनिट के अंदर लगबग हमें नौ टॉपिक्स पढ़ने हैं और उनिट्री में रोटर हर्वेस्टिंग के बारें जानना है तो नहां है इसको पर सकते हैं तो हम तो यह आपका रूरल में आपका वो हो गया। उसका दिना अडिल्वरां अप्राक्टिकल पर्पा में ड्रभ का यह देख सकते हैं मैं उपाजी पर सकते हैं इंटलेक्टुल स्कील से मोटर स्कील है और वाटर सप्ला इंजिनेरिंग्मे क्या-क्य करना ये वो आप सकते हैं। उसका सेट्र्टरी इंजीनियरिंग है उसमें क्या प्रैक्टिकल आपको करना है वो देख सकते छे चीजह आ हैं। यहां पर लिस्ट और सेटिकल को करने साथ आठ प्रेक्टीकल करने हैं और उसके बाद असी तरह आपका जो अदूसरा पर एलेक्टिव का वो आपका मेंटेनेंस और रियाबिलेशन का है उसमें उसमें जो content है practical का यह पास सेरियल तक आप पढ़ सकते हैं कौन-कौन से ठीक है और उसका आपका इसके आगे दिया हुआ है next है आपका architecture practice और interior उसका भी lab है ठीक है मतलब यह आप जो एलेक्टिव लेंगे पीछे की तरह पीछे क्या एक आपका normal एलेक्टिव एक rural selective है तो दोन जो में से जो जिसका भी एलेक्टिव पेपर आप एक लेंगे उसका आपका lab भी करना तो इस lab का मैं आपको यहां पे details दिखा रहा हूं content practical का क्या क्या है ठीक है यह आप पाउस करके वीडियो पर सकते हैं ठीक है और उसके बाद क्या है इसके बारे में उसका आपक माइक्रो इरिगेशन अभी जस्ट मैंने बताया उसका प्रैक्टिकल में आपको क्या करता है चार चीज़े प्रैक्टिकल में है आपका ठीक है और उसके बाद आपका यह आपका maintenance और इसका जो रूरल का चल रहा है रूरल का lab अगर रूरल से आप ले चुके हैं यह क्या ब क्या होगा चार कंटेंट आपका दिए और इनवाटर हर्वेस्टिंग के बारे में और उसके बाद उसके बाद आपका है कॉंट्रेक्त एकाउंट आपका तो उसका भी आप टीमवर्क टर्मवर्क देख सकते हैं टीमवर्क कर aykशाना पड़ेगा जिए आपका पूड़ा यह टीमफ टर्मवर्क नह consumer इसके यह आपको करने है आपको और्यूंज सथ करनी आपको करने करने या उसके बाद सकते हैं पाउस करके ठीक है यह आपको SBT के वेबसाइट पे भी इसका यह आपको PDF मिल जाएगा ठीक है IS Code में आपका सबसे important IS Code यह जो IS for 562,000 इसको जरूर पढ़ें ठीक है पूरी तरीके से और अच्छी तरीके से पढ़ें यह बहुत important है ठीक है उसके बाद आपका professional practice जो six semester में को करना है mechanical और civil दोनों को मिल के उसका term work यहां पर यह दिया हुआ है ठीक है यह आपका total है ठीक है 25 marks का होता है तो यह आपका term work में unit 1 में क्या क्या है देख रहे हैं आप unit 2 में क्या क्या है वो भी देख लीजिए यूनिट 3 भी देख सकते हैं यूनिट 4 में देखिए क्या क्या रोक के वीडियो पाउस करके आप इसको एक पर लें यूनिट 5 में देख सकते हैं और उसके बाद आपका ये इधर आगे रा प्रोजेक्ट जो सिविलिंग प्रोजेक्ट का टर्म वर्क है उसके बारे में हैं ये भी आपका 50 Marks का होता है ठीक है जोकि लास सेमेस्टर होता है इस स्रीण को बाहर निकलना होता है तो ये सारी चीज़ें आप करनी पड़ेगी ठीक है तो लाइस लिस्ट आप प्रोजेक्ट आपको देखना सारे प्रोजेक्ट लिस्टेस में से कोई साभी एक चुन सकते हैं ठीक है यह आपका टोटल आप पाउस करें ते ट्वेंटी फाइव है एनी अदर सिम्रा प्रोजेक्ट यहां पे लिगी भी दिया गया है कि कोई साभी प्रोजेक्ट आपको सेलेक्ट करके बताना पड़ेगा प्रोजेक्ट आपको सेट इसके लिए बुक्स आपकी यहां पर दिया हुई है लेर्निंग स्वर्जेक्ट इसको लोग बोलते हैं उसके बाद आपका रूर्य इंजिनिंग में जो ट्रूम वर्क है उसके बारे में यहां पर दे और यह आपका 25 मार्स का इसका एक करना है इसमें से किसी एक को आपको चूज करके यह टीम वर्क करना है इसमें से तो यह सारी चीज़े आपको देखने को मिलें तो यह आपका क्या था यह आपका एक पूरा वीडियो था सेमेस्टर शिक्स का ठीक है ठीक है डिपलोमा एंजिनियरिंग का ठीक है डिपलोमा एंजिनियरिंग बिहार का ठीक है लगबग सारे स्टेट का थोड़ा सा आगे पीछे होता है स्लेबस मैं बिहार का भी स्लेबस डिसकस कर रहा हूँ अगर आपको अपने स्टेट का स्लेबस भी देखना है इस तरह के वीडियो चाहिए तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे छोड़ सकते हैं मैं वो बताऊंगा और इसी चैनल पर आपको हर सेमेस्टर के पेपर भी आने की मैं डालने की कोशिश करूंगा जितनी जन्दी हो सक लगों के लिए तक चुपिए उनको पास सुना होता है जन्दी से अनके पास राइन खम होता है और निकल के बहुत साथ तयारी भी करनी होती है से सी जेई आरवीजेए और भी स्टेट जेई की जो एग्जामेशन सो तो उनको भी देखना होता है तो आप जो है यह सिख सेम यह हम आगेर फिर से इसमें हमें कितने प्रपर परने सिर्ख सिर्ख सेमस्टर में पांच प्रपर परने जिसमें चार आपका प्रपर होगा और एलेक्टिव में कोई एक लेना है अब एलेक्टिव में भी अगर आप ये लेते हैं तो इस चारों में से कोई एक लेना है और एक practical होगा और अगर आप यह उपर वाले में से लेते हैं चार वाले में से तो उसका लैब देना है आपको और आपको टोटल 14 है और आपको एलेक्टिव जो है है तो यह आपका टोटल स्लेवर्स था किसका हमारा सिक्स सेमेस्टर का बिहार स्टेट बोर्ड और टेकनिकल एजूकेशन का टिक सिविल एंगि इन्जीनियरिंग का टीक है तो मिलते हैं next वीडीयो में और आपको सारे छे से छे सेमेस्टर में हर सेमेस्टर के वीडियो हमारे चैनल पर एवलेवन मिलेंगे ठीक है सिक्स सेमेस्टर के 5K 4K 3K 2K 1 के सारे के सारे मिलेंगे थेंक यू वेए मुच्छ